दोस्तों नमस्कार। जैसा कि आप देख सकते हैं कि छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति ऑनलाइन प्रणाली उत्तर प्रदेश वेबसाइट आप सामने खुली हुई है। जैसा कि उत्तर प्रदेश में बहुत सारे छात्र छात्राओं के Scholarship जो है वो आना शुरू हो गए हैं और उनके जो Scholarship है वो कब तक आएंगे, अगर आपका Scholarship नहीं आया है तो कब आएगा, या आपकी सेकेंड जो इंस्टॉलमेंट कब आएगी और इसकी अंतिम तिथि क्या है, कब तक Scholarship भेजी जाएगी, उसके बाद नहीं भेजी जाएगी। अगर आप में कमियां हैं, आपका फॉर्म पेंडिंग है तो आप उसे कैसे सुधार पाएंगे, क्या उसके लिए कोई ऑप्शन बचा है या नहीं बचा है। आप ओबीसी कैंडिडेट हैं, एससी हैं, जनरल हैं, एसटी हैं, कौन से कैंडिडेट हैं, आपकी Scholarship kab ayegi, ये तमाम सारी चीजें आज हम सीखेंगे इसमें। अगर चैनल पर आप नए दोस्तों तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, दोस्तों में शेयर करें ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से मिलता रहे। जैसा कि बहुत सारे बच्चों की Scholarship होली के बाद जो है आना शुरू हो गया है। बहुत लोगों की Scholarship 27 को भी आई है, 28 को भी आज आने वाली है और 26 को भी बहुत सारे बच्चों की Scholarship आई है। तो Scholarship kab tak aayegi, अगर आपके फॉर्म में सारी डिटेल्स status में दिखा रहा है कि जैसे आप देख सकते हैं लिखा है कि verified recommended by district scholarship committee. अगर आपका फॉर्म डिस्ट्रिक्ट Scholarship कमेटी से अगर वेरीफाई हो गया है और तब आपका समझ लीजिए कि Scholarship आपकी आ चुकी है। अगर कोई पेंडिंग बता रहा है तब आपकी Scholarship नहीं आई है। जैसे कि यहाँ पर ये 6 मार्च को वेरीफाई हुआ है, ये 6 मार्च को वेरीफाई जो हो गया था तो जितने भी मार्च या उससे पहले वेरीफाई हुए हैं सबके Scholarship लगभग आ चुके हैं। अगर आपका वेरीफाई नहीं है, पेंडिंग बता रहा है या एनरोलमेंट नंबर एरर बता रहा है तो उसे आप कैसे ठीक करेंगे, उसके लिए क्या करना है आपको, यहाँ Scholarship की जो ऑफिशियल वेबसाइट होगी इस पर आप आएंगे। यहाँ पर कुछ नंबर दिए गए हैं, इसे आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, ये यहाँ लिखा हुआ social welfare, backward class welfare, minority, ये इन बच्चों के लिए है जो बैकवर्ड और माइनॉरिटी वेलफेयर से आते हैं। तो आप लोग इन नंबरों पे कॉल करेंगे और यहाँ से अपनी समस्याओं को बताएंगे तो यहाँ से कुछ सोल्यूशन आपको बताया जाएगा। अगर आप सब कुछ ठीक है, अभी तक आपका पैसा नहीं आया है, सब कुछ आपका सही है, सारा चीज वेरीफाई हो चुका है, लेकिन Scholarship आपकी जो है अभी तक आपके अकाउंट्स पर क्रेडिट नहीं हुई है, तो आप PFMS status भी चेक कर सकते हैं। जैसे आप अपने मोबाइल फोन से या लैपटॉप कंप्यूटर्स में PFMS status जब डालेंगे यहाँ पे तो खुल करके आ जाएगा। और यहाँ से आपको करना क्या है, PFMS status को चेक करना है। जैसे यहाँ पर जाएंगे, पेमेंट status लिखा हुआ है, यहाँ लिखा है know your payment. Know your payment पर जैसे आप क्लिक करते हैं तो यहाँ से आपसे अकाउंट नंबर मांगेगा और उसके बाद में ओटीपी एक जाएगा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल पर जो कि रजिस्टर्ड होगा। जैसे यहाँ पर दिया गया है बैंक, यहाँ बैंक का नाम आपको लिखना है, तो कुछ अक्षर उसके टाइप करने से यहाँ पर, और उसके बाद जो है वो स्वयं बैंक यहाँ पर आ जाएगा, फिर आपको कर लेना उसे सेलेक्ट। जैसे यहाँ लिखा भी है कि लिखा है enter first Few character of bank name. जैसे मान लेते हैं कि आपका बैंक ऑफ बड़ौदा है तो यहाँ बैंक लिखना है और उसके बाद में थोड़ा वेट करेंगे तो नीचे सारे बैंकों की लिस्ट आ जाएगी। जैसे देख सकते हैं यहाँ पर आप लिखेंगे, फिर आगे स्पेस करेंगे तो फिर आगे यहाँ पर आएगा। आप यहाँ देख लीजिए bank of Baroda, bank of India, जितने बैंक है तमाम सारे आ रहे हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा यहाँ हम सेलेक्ट कर लेते हैं। फिर यहाँ पे भरना है आपको अपना अकाउंट नंबर और यहाँ से फिर आप कंफर्म करना है अकाउंट नंबर और इस कैप्चा को यहाँ पर आपको फिल करना है और सेंड ओटीपी कर देना है। जो मोबाइल रजिस्टर्ड आपका है उसी पर ओटीपी चला जाएगा। फिर जहां से आप आसानी से वेरीफाई करके अपना status देख सकते हैं, पैसा आया है या नहीं आया है। तो आप लोग यहाँ भी काम कर सकते हैं ये। और अगर आप ये सब नहीं कर पा रहे तो अपना खाता चेक करवा लें। अकाउंट जो भी मान लिया आपके पास कई सारे बैंक खाते हैं तो सारे बैंक खातों को चेक करवाइए, क्योंकि हो सकता है जो पेमेंट होता है वो आधार के माध्यम से होता है। आधार सीडिंग कौन से बैंक खाते पे है उसी पे चला गया आपका पेमेंट, आप कोई दूसरा चेक कर रहे हैं। तो इस तरीके से जो भी आपके खाते हैं उन सब खातों को चेक करेंगे तब भी क्लियर हो जाएगा कि आपका पैसा किस खाते पर आया है। अगर किसी पर नहीं आया है तो आप status देखेंगे, कोई कमियां होंगी तो आप समाज कल्याण से भी उसकी सारी जानकारियां कर सकते हैं। तो इस तरीके से इसके जो Scholarship भेजने की अंतिम तिथि वो 31 मार्च है, क्योंकि जो फाइनेंशियल ईयर है इसका 31 मार्च को खत्म हो रहा है। तो जो पेमेंट आपका है 31 मार्च तक सभी बच्चों का भेज दिया जाएगा, जिसके सारे फॉर्म सही हैं, सारी डिटेल सही है, तो आपका पेमेंट 31 मार्च 2024 तक हर हाल में भेज दिया जाएगा। ये था वीडियो दोस्तों, आशा करते वीडियो पसंद आया होगा। चैनल पर नए तो प्लीज सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें, दोस्तों में शेयर करें ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।